So hello guys, welcome back to Sanjeet biological world once again. तो आज हम लोग यहाँ पर है NEET practice question के साथ, ठीक। तो ये आपका चैप्टर होगा excretory product and their eliminations का, ये हम लोग MCQ करने जा रहे हैं नीट का। तो चलिए हम लोग करते हैं आगे, एक सेकेंड जी हाँ। तो हम स्टार्ट करेंगे इसको मोटिवेशंस के साथ, फिर एंड भी करेंगे मोटिवेशन के साथ। तो क्या कहा जा रहा है, the only limit to your success is your determinations and effort. आपकी सफलता का एक, एक मात्र लिमिट है, क्या है वो? डिटर्मिनेशंस, आपका आत्मविश्वास। आपके अंदर जितना आत्मविश्वास रहेगा उतना ही आप सफल होंगे। और आपका एफर्ट, आत्मविश्वास के साथ साथ आप में क्या होना चाहिए, आप में काम करने की क्षमता होनी चाहिए, ताकत होनी चाहिए। जैसे कि अगर आप समझ लो या ठान लो तो दिल्ली दूर नहीं है, है ना। अगर आप ठान लो तो दिल्ली दूर नहीं है। तो सोचिए एम एस धोनी, एम एस धोनी के लिए क्या था लक्ष्य? प्रियंका, ठीक। और लेकिन आपके लिए क्या लक्ष्य है? दिल्ली एम्स। तो क्या आपको दिल्ली एम्स पहुंचना है? तो डिटर्मिनेशंस और एफर्ट बनाए रखना है, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग का है क्या, the normal value of G F R is approximately. तो नॉर्मल वैल्यू जो होता है जी एफ आर का, तो जी एफ आर का फुल फॉर्म आप लोग को पता होगा, तो बताइए क्या होगा इसका answer. Six, six fifty M L per minute, one eighty M L per minute, one eighty M L per day, one twenty five M L per minute. क्या होगा इसका आंसर बताइए। तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा, पहले आप बताइए फिर हम बताते हैं। लीजिए आपके लिए टाइम रन करता है, वन टू थ्री फोर। इसका आंसर होगा four, one twenty five M L per day per minute and one eighty litre per day, ये है इसका रेट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग इसको इरेज कर देते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो दूसरा क्वेश्चन आपका क्या बोलता है, क्या बोलता है देख लीजिए। कहा जा रहा है कि what is the use of, what is use as an osmo osmolyte in human being to increase medullary interstitial osmolality during concentration of urine. तो यानी यूरिन कंसंट्रेशन के समय क्या चीज़ को हम ऑस्मोलाइट के तौर पर यूज करते हैं जो कि यूरिन को कंसंट्रेट करता है। तो इसमें आपका क्या कहा जा रहा है, टी एम A O, urea, both A and B, uric acid. तो आप बताइए क्या होगा। आपके लिए टाइम स्टार्ट होता है वन टू थ्री फोर। तो आपका टाइम होता है ख़त्म। इसका आंसर होगा यूरिया। तो यूरिया एक ऑस्मोलाइट के तौर पर यूज किया जाता है। ठीक, तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। ये क्वेश्चन देखिए क्या कहा जाए, the blood from the glomerulus is carried away by. तो अब देख लीजिए कुछ ऐसा होता है ग्लोमेरुलस, ऐसा, यहाँ पर आपका टफ्ट ऑफ, तो ये हो गया आपका ग्लोमेरुलस ये। तो यहाँ से जो ब्लड लेके जा रहा है तो कौन लेके जा रहा है, जो लेके आता है वो कौन है, पहले ये अगर हम जान ले तो लेके कौन जाता तो ये जान लेंगे आसानी से। तो लेकर के जो ब्लड आता है ग्लोमेरुलस में वो है एफरेंट आर्ट्रियोल, एफरेंट आर्ट्रियोल्स, आर्ट, आर्टरी कह दीजिए, हाँ आर्ट्रियोल्स। ठीक, तो बताइए ये कौन सा होगा, ये इफरेंट होगा, ये इफरेंट आर्ट्रियोल्स होगा। आया समझ में? तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो सोच लीजिए इसका आंसर क्या होगा, दो होगा। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए क्या कहा जा रहा, वासा रेक्टा इन कॉर्टिकल नेफ्रॉन। तो वासा रेक्टा जो होता है कॉर्टिकल नेफ्रॉन में क्या है, arise from efferent arterioles rather than the efferent arterioles, does not get involved in counter current exchange with loop of Henle, carries deoxygenated blood rich in urea, is absent और हाईली रिड्यूस्ड। तो इसमें से आपका आंसर कौन सा होगा? तो आपका टाइम शुरू होता है अब, वन टू थ्री फोर। तो इसका आंसर होता है वन। ठीक, आप हमको कमेंट कर सकते हैं अगर कुछ गड़बड़ लगे तो। ठीक, और अगर और कोई भी टॉपिक पे वीडियो बनाना है तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं और हम आपका बात सुनेंगे, ज़रूर सुनेंगे और उस पर वीडियो बनाने का कोशिश करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the proximal convoluted tubule is lined by. अब देखिए हम प्रॉक्सिमल, तो प्रॉक्सिमल किसको कहते हैं, जैसे कि एक मिनट हम कलर दूसरा ले लेते हैं, कलर हम दूसरा ले लेते हैं तब थोड़ा ठीक रहेगा।
देखिए इस रीजन को हम पीसीटी कहते हैं, और पीसीटी में कौन सा सेल्स होते हैं, लाइंड बाय विच सेल। एक मिनट, अब सोच सकते हैं आप, कुछ ऐसा होता है ब्रश बॉर्डर्ड एपिथेलियम। तो चलिए अब हम ब्रश बॉर्डर्ड एपिथेलियम तो बोल दिए, बाकी आपके ऊपर है कि कौन सा होगा। अब बताइए, आपका टाइम शुरू होता है अब 1 2 3 एंड 4। आपको हिंट दे चुके थे, आप आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो लीजिए हम बताते हैं इसका आंसर होगा क्या, क्या बताएँ। तो इसका आंसर होगा 3, simple cuboidal brush bordered epithelium होता है आपका इस जगह पर। ये लाइन जो होता है प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल जो होता है लाइंड बाय होता है simple cuboidal brush bordered epithelium से। आया समझ में? तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, during the concentration, during the concentrations of urine by human kidney NaCl is return to the medullary interstitium by. तो अब कंसंट्रेशन के समय में क्या होता है, NaCl वापस आता है, ठीक ना, इंटरस्टिशियम में, यानी मेडुलरी इंटरस्टिशियम में कैसे वापस आता है, कौन सा रूट से, कौन लेकर के आता है उसको। तो अब यहाँ पर आपका आंसर है descending limb of loop of Henle, दूसरा ऑप्शन आपका ascending limb of loop of Henle, तीसरा है descending limb of vasa recta, और इधर है आपका लास्ट है ascending limb of the vasa recta. तो आप बताइए कि आंसर क्या हो, होना चाहिए। तो टाइम शुरू होता है आपका 1 2 3 एंड 4। Now tell your answer, comment your answer. तो आप अगर अभी तक नहीं बताएँ, या जो आदमी इसका आंसर 4 बता रहे होंगे उनको मिलते हैं 7.5 करोड़, ठीक। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब क्या कहा जा रहा है, an increase in blood flow to the atria of the heart can cause the release of. अब increase in blood flow to atria of heart can cause release of. तो अब देखिए ब्लड फ्लो जो है हार्ट का आर्ट्रिया पे अगर बढ़ेगा, ब्लड फ्लो का प्रेशर अगर बढ़ेगा तो क्या चीज़ रिलीज हो सकता है? क्या इरेथ्रोपोइटिन रिलीज हो सकता, क्या एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर रिलीज हो सकता, या रेनिन रिलीज हो सकता, या फिर अल्डोस्टेरोन।
या फिर अल्डोस्टेरोन। तो आप बताओ क्या हो सकता है। टाइम शुरू होता है आपका अब वन टू थ्री एंड फोर, आपका टाइम होता है समाप्त। इसका आंसर होगा two, A N F release हो जाता है, समझे। जो क्या होता है कि फिर बाद में आपको इसका वी डी कर देता है, यानी वेसो डायलेशन कर देता है, तो यानी ये प्रेशर घट जाएगा, जो प्रेशर बन रहा है वो घट जाएगा। आया समझ में? तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये भी क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। Identify the correct statement regarding the excretion of acid by human kidney. यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट को हम लोग को क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। क्या चीज़ के regarding? Excretion of acid by the human kidney, यानी कि ह्यूमन किडनी के द्वारा एसिड का एक्सक्रीशन कैसे होता। तो कहा जाता है द इंटरकैलेट, इसका देखिए क्या है आंसर, आप तो समझिए गए, गए होंगे कि हम आंसर क्या बोलना चाह रहे हैं। इसका आंसर होगा टू, ठीक। तो चलिए पहले बोल दिए थे, ये मेरा मिस्टेक था। तो इसका आंसर क्या होगा, two. Intercalated cells of the distal tubule secrete hydrogen ion to reabsorb bicarbonate from tubular fluids, यानी ट्यूबुलर फ्लूइड से क्या करता है कि इसको एक्सक्रीट, क्या करता है, the intercalated cells of the distal tubule secrete hydrogen ion to reabsorb bicarbonate from the tubular fluid, यानी यहाँ से हाइड्रोजन रिलीज होता किसको एब्जॉर्ब करने के लिए, बाइकार्बोनेट को, कहाँ से, ट्यूबुलर फ्लूइड से। तो कुछ ऐसे इस तरीके से क्या होता है कि एसिड का एक्सक्रीशन होता है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसको इरेज करके क्वेश्चन नंबर नाइन रहेगा ये आपका। कहा जाता है कि blood doping means use of banned substances by athlete that have a favourable effect on erythrocyte count by stimulating the bone marrow. The source of such hormone can be the human. तो अब देखिए यहाँ पर डोपिंग के बारे में हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद इसका आंसर तो होगा, होना ही है। तो डोपिंग का मतलब होता है कि जब एथलेट सब क्या होता है कि उन लोग देखते, नॉर्मली देखिए जब तक आपका बॉडी में ऑक्सीजन रहेगा और एरोबिक रेस्पिरेशन जितना ज़्यादा फास्ट होगा, एरोबिक रेस्पिरेशन जितना ज़्यादा फास्ट होगा उतना ज़्यादा आप काम कर पाएंगे या फिर उतना ज़्यादा एरिया कवर कर पाएंगे। तो ये एथलेट सब नॉर्मली क्या करता है कि ये दौड़ता है, तो इन लोग क्या होता है कि इन लोग का मसल्स में क्रैम्प आना बहुत ही आसान बात है, ये आता है, बहुत जल्दी आता है क्योंकि ये दौड़ रहा होता है और मसल्स में क्या होता है कि एनारोबिक रेस्पिरेशन होने के कारण लैक्टिक एसिड जम जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि उसको क्रैम्प आने लगता है। तो इस क्रैम्प से बचने के लिए और ज़्यादा एरिया कवर करने के लिए या फिर एथल क्या होता है कोई रेस को विन करने के लिए उन लोग क्या करता है कि इरिथ्रोपोइटिन नामक हार्मोन्स क्या करता है कि उन लोग इंजेक्ट कर देता है ब्लड में, तो इंट्रावेनसली। तो इसको इंजेक्ट करने से क्या होता है कि किडनी क्या होता है कि नेट आपका इससे क्या होता है कि नॉर्मली देखिए हम यहाँ पर आंसर जो बताने जा रहे थे तो यहाँ भी आंसर हम बता चुके हैं कि आंसर इसका किडनी होगा। तो नॉर्मली ये हम लोग का किडनी रिलीज करता है, लेकिन जब क्या होता है कि किडनी कम रिलीज, किडनी तो नॉर्मली रिलीज करता है जितना आपका बॉडी को रिक्वायरमेंट है, लेकिन क्या होता है कि उस चीज़ को ज़्यादा करने के लिए क्या होता है कि हम अलग से सिंथेटिक एरिथ्रोपोइटिन लेते हैं बॉडी में, जिसके वजह से क्या होता है कि हम लोग को बोन मेरो को स्टिमुलेट करता है और ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को सिक्रेट, ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन का क्या, ज़्यादा से ज़्यादा एरिथ्रोसाइट को रिलीज़ करता है ब्लड में, जिसके वजह से क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन हम लोग को मिलता है और हम ज़्यादा से ज़्यादा काम कर पाते हैं। तो यही बात होता है, इसलिए इसको दिया जाता है। लेकिन ये बैन होता है, ये बैन है, ठीक ना। ये डॉपिंग जो है, डॉपिंग में जो भी हार्मोन्स यूज होता है तो वहाँ पर मेनली क्या होता है, इथ्रो-, इरिथ्रोपोइटिन होता है, जो कि इरिथ्रोसाइट का नंबर को बढ़ा दे। तो ये बैन है, इंडिया में भी है और हर जगह बैन है ये। तो इसका आंसर होगा आपका क्या, किडनी होगा। तो नॉर्मली किडनी हम लोग का क्या रिलीज करता है, एरिथ्रोपोइटिन। क्या, एरिथ्रोपोइटिन, आया समझ में? तो एरिथ्रोपोइटिन रिलीज करता है। तो ये आपका था नम्मा क्वेश्चंस। अब आगे देखते हैं, तो लास्ट क्वेश्चन आपका question number ten, the main disadvantages of urea as an excretory product for human, for animals, eliminating it would be. अब यूरिया के डिसएडवांटेजेस आपको पता ही है भाई, अगर यूरिया आपका बॉडी में बहुत ज़्यादा क्या होता है कि डिपॉजिट हो जाए तो डिपॉजिट के कारण क्या होगा, आपको पता है कि क्या होना चाहिए, यूरिया टॉक्सिक होता है, इस लीजिए इसका आंसर बता दिए, यूरिया टॉक्सिक होता है हम लोग का बॉडी के लिए, यूरिया टॉक्सिक होता है बॉडी के लिए, हार्मफुल होता है, आपको यूरेमिया कॉज कर सकता है, फिर आपको डायलिसिस तक पहुंचा सकता है ये, सोचिए इस ऐसा खतरनाक होता है, ठीक ना। तो इसका क्या होता है डिसएडवांटेजेस, मेन इसका टॉक्सिसिटी होता है, हार्मफुल है ये, समझे। तो यहाँ से होता है आपका ये ख़त्म। तो चलिए हम जैसा बोले थे कि हम ख़त्म करेंगे किसके साथ, मोटिवेशन के साथ। तो चलिए कुछ मोटिवेशनल शब्द पढ़ लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। हाँ देखिए क्या कहा जा रहा है, I want to add doctor before my name instead of mister and missus. जी बिल्कुल, हर कोई जितने भी नीट एस्पिरेंट है सब यही चाहेगा कि मैं डॉक्टर बनूं, सबका इच्छा होता है कि डॉक्टर बने, लेकिन कभी काल किस्मत साथ नहीं देता, कभी काल क्या होता है कि हम लोग जितना चाहिए होता है उतना मेहनत नहीं कर पाते हैं, तो इसीलिए क्या होता है कि हम नहीं बन पाते। लेकिन हाँ, अगर आपकी डिटर्मिनेशन, आपकी एफर्ट है तो आप ज़रूर एक ना एक दिन डॉक्टर बनेंगे और आपकी मेहनत ही आपको वहाँ तक पहुँचाएगी, समझे? क्या होता है ना कि देखिए, कहना आसान होता है कि ये नहीं तो कोई और सही, ये कहना आसान है, लेकिन आपको पता है कि अगर एक बार किसी रिलेटिव्स को पता चल जाए ना कि बच्चे नीट की तैयारी कर रहे हैं, तो फिर जीवन भर की ताना रहता है कि नहीं पढ़ रहा होगा इसीलिए नहीं हो पाया। लेकिन एक बार वो क्या जाने कि नीट एस्पिरेंट का दर्द क्या होता है। भर भर रात नहीं सोते हैं, भर भर रात जगने के लिए बहुत कम खाना खाते हैं। जब तक नीट की एग्ज़ाम होती है तब तक उसका बॉडी कैसा हो जाता है, डार्क सर्कल्स बढ़ जाते हैं, लेकिन इसका परवाह किसी और को नहीं होता भाई। तो इसीलिए कहते हैं कि जब तक सक्सेस नहीं होते हैं ना हम लोग, तब तक हम लोग को ताना मिलते रहता है, तब तक हम लोग का मेहनत पे शक किया जाता है। तो इस शक को सक्सेस में बदलने के लिए हमें और मेहनत करनी होगी और हमें दिल्ली का एम्स तक पहुंचना है। तो चलिए आज यहाँ से हम लोग करते हैं लेक्चर का एंड, और thank you, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय, पढ़ते रहिए।